सौर उर्जा आजकी नहीं बलकि 21 सदी की उर्जा जरुरतों का एक बड़ा माध्यम होने वाला है क्योंकि सौर उर्जा शौर है, प्योर है और सिक्योर है माननीय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के नवीन नवकरनीय उर्जा के उप्योग के संकल्प की ओर अग्रिसर होते हुए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के नित्रित्व में इंदौर नगर निगम व इंदौर स्मार्ट सिटी द्वारा जलूद में 220 एकर भूमी पर 308 करोड रुपई की लागत से 60 मेगा वाट के सोलर प्लांट का निर्मान होने जा रहा है। इस प्लांट की स्थापना से इंदौर शहर में मा नर्मदा से जलापूर्ती की पंपिंग में प्रतिमा होने वाले लगभग 25 करोड रुपई के खर्च में 4 करोड रुपई की बचत होगी, साथ ही सालाना 90,000 कार्बन क्रेडिट अर्जित होंगे, तथा CO2 उत्सरजन में इतन किया, जिसमें 29 राज्यों के लोगों ने सहभागिता दिखाते हुए कुल 244 करोड रुपई का निवेश किया, इस राशी के साथ ही भारत सरकार से ग्रीन बॉन्ड वप्लांट के लिए 62 करोड रुपई की सबसीडी प्राप्त होई है, जिससे प्लांट की स्थापना तथा दस वर्षों तक मेंटेनेंस कारे किया जाएगा, इस अभिनो प्रकल्प के द्वारा इंदोर नगर निगम ने इनोवेटिव कारबन पबलिक फाइनसिंग एवं पर्यावरन संद्रक्षन की दिशा में एक महत्वपून कदम उठाया है